नमस्कार, Asim Aryavart में आपका स्वागत है। मेरा नाम है गौरव और आज जो बात है वो एक पॉजिटिव सब्जेक्ट को लेके है। तो मैं आपको एक कहानी बताऊंगा, आपने ये कहानी सुनी होगी। तो ये कहानी ऐसी है कि जैसे फोर्ड जो कि लैंड लैंड रोवर जैगुआर को ओन किया करता था, उस समय टाटा मोटर्स ने एक बिड की थी उस दोनों ब्रांड को लेने की, लेकिन फोर्ड ने रिजेक्ट कर दिया ये कहते हुए कि टाटा एक बहुत छोटी कार कंपनी है और वो हैंडल नहीं कर पाएंगी जैगुआर लैंड रोवर जैसे ब्रांड को। अब उस समय फोर्ड बहुत बड़ी कंपनी हुआ करती थी पूरे विश्व में और टाटा बस ज़्यादातर भारत में ही उनका ये था, प्रेजेंस थी, तो इसी वजह से उस समय फोर्ड ने उसको रिजेक्ट कर दिया। लेकिन बाद में फोर्ड फाइनेंशियल क्राइसिस में आया और टाटा ने फिर से बिड की। उस समय फोर्ड के पास कोई और चारा बचा नहीं था क्योंकि कोई और कंपनी उन दोनों ब्रांड्स को लेना नहीं चाहती थी। अब ये दोनों ब्रांड बहुत बड़े हैं ब्रिटिश मार्केट के लिए और ब्रिटिश ऑटोमोटिव जो उनकी सेक्टर है उसमें आइकन्स माने जाते हैं, लग्जरी ब्रांड्स हैं। तो इनका जो इस्तेमाल है वो राजशाही परिवार भी करता है, साथ में वहाँ के सरकारी जो जैसे प्रधानमंत्री है वो भी इन दोनों ब्रांड्स के कार का इस्तेमाल करते हैं। तो टाटा के ओनरशिप में हमें ये देखने को मिल रहा है कि काफ़ी बढ़ोतरी हुई है, उन्होंने एक नए फैक्ट्रीज भी कई लगाए हैं, साथ में मार्केट ग्रोथ भी उनका अच्छा रहा है और हर साल एक नए मॉडल का को वो इंट्रोड्यूस भी कर रहे हैं। तो इस वजह से टाटा ने जो एक, एक बहुत ही छोटी कंपनी थी और उनका प्रेजेंस बहुत छोटा था, लेकिन मैनेज बहुत ही अच्छे तरीके से किया है जो कि फोर्ड नहीं कर पाया। तो इस वजह से हमें हम गौरवान्वित महसूस करते हैं। साथ में ब्रिटिश राज और इन सब चीज़ों की बा, जो बा, जब बात होती है कि ब्रिटिश कैसे भारत में आए और अब जाके भारत से भारतीय कंपनी ब्रिटिश के ब्रांड्स को ओन कर रही है, तो ये इसीलिए ये स्टोरी हमें बार बार सुनाई जाती है। इंस्पिरेशनल स्टोरी है, प्राउड मोमेंट भी है। लेकिन ये प्राउड मोमेंट जो है वो अब जो ये इवेंट हुआ था ये 10-15 साल पुराना हो चुका है। क्या इसके अलावा और कोई ऐसी बातें नहीं हुई? तो बात ऐसी है कि ऐसी बहुत सारी बातें हुई है और हम उसको जानेंगे। बहुत सारे सेक्टर्स में ऐसी स्टोरी देखने को मिलती है, लेकिन मैं आज जो फोकस करूंगा वो टू व्हीलर्स मार्केट में, जो कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा टू व्हीलर मार्केट है। तो यहाँ पे जो डोमिनेंस है वो भारतीय कंपनियों का ही है भारत में। तो खासकर टू व्हीलर्स के सेक्टर में जो टॉप के 3-4 ब्रांड्स है वो भारतीय ही हैं।
कार के उसमें तो हम देखते हैं कि सुजुकी ह्यूंडई डोमिनेट करती है, जो कि जापानीज़ साउथ कोरियन ब्रांड है, लेकिन बाइक्स में भारतीय ब्रांड ही डोमिनेट कर रही है। अब मैं इसके जो स्टोरी का कॉन्टेक्स्ट है वो आगे जाके मैं इसको बताऊंगा कि एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे वो दोनों लिंक है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को जो ज़रूर प्रेस कर दे ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए चलते हैं और इसके बारे में आगे बात करेंगे। ये है KTM। अब KTM तो ब्रांड ऑस्ट्रियन है, यानी ऑस्ट्रिया एक यूरोपियन देश है, उनका ब्रांड है। तो ये भारत से कैसा लिंक है? मैं आपको ये ब्रांड इसीलिए दिखा रहा हूँ कि ये एक टेम्पलेट मैं सेट करना चाहता हूँ। टेम्पलेट होगी जिसमें ये होगा कि कैसे भारतीय ब्रांड बाहर की कंपनियों को एक्वायर कर रहे हैं या उनके साथ जॉइंट वेंचर कर रहे हैं, जिसके कारण आगे चल के उनको मार्केट एक्सेस मिलेगी डेवलप्ड नेशंस में। अब डेवलप्ड नेशंस में मार्केट एक्सेस होना अच्छी बात होती है क्योंकि आपका जो मार्केट ग्रोथ है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इसीलिए KTM क्योंकि यूरोप में प्रेजेंस है इनका, इनका डेवलप्ड नेशंस में काफ़ी प्रेजेंस है, जैसे कि अमेरिका हुआ, जैसे कि जापान, ऑस्ट्रेलिया, यूरोपियन देश, इन सबों में इनका प्रेजेंस है। और ये जो बाइक्स बनाते हैं ये भी काफ़ी हैवी बाइक्स होती हैं, जो कि हमारे कार जो बाइक्स कंपनी है इस तरह के हैवी बाइक्स नहीं बनाती है। अब जैसे आप एग्जांपल लें कि Bajaj TVS के जो बाइक्स होते हैं वो जनरली 200, 300, 400 के सीसी के होते हैं, जो कि डेवलप्ड नेशंस में अब अगर जाएं तो वो एंट्री लेवल कहा जाता है उसको। तो एंट्री लेवल के जो बाइक्स होते हैं वो जनरली वहाँ पे उतना प्रेफर नहीं किया जाता है। अगर लोगों में, लोगों का जो वहाँ पे सोच है, क्योंकि भारत में बाइक का इस्तेमाल जनरली कम्यूटिंग के लिए किया जाता है, one point to another point जाने के लिए, लेकिन वहाँ पे ये हॉबी है, ये लाइफस्टाइल है, ये लाइफस्टाइल का एक लग्जरी आइटम मानी जाती है। तो इसीलिए बाइक्स वहाँ पे जो बड़े बाइक्स होते हैं, जो मतलब कॉस्टली बाइक्स होते हैं, जो लग्जरी कलेक्टेबल बाइक्स होते हैं, उनको प्रेफर किया जाता है। तो इसीलिए भारतीय बाइक मेकर जो है वो डायरेक्टली वहाँ इंटर नहीं ले सकते अपने यहाँ के कम्यूटिंग बाइक को लेके। इस, तो ये सैम्पल टेम्पलेट मैं सेट कर रहा हूँ। अब KTM के साथ ये है कि इसमें जो है इनके साथ भी प्रॉब्लम्स ये हुई है कि इनका तो प्रेजेंस बहुत जगह है, लेकिन इनकी जो ग्रोथ है वो उतनी ज़्यादा नहीं है, क्योंकि ये जिस सेक्टर में कम्पीट कर रहे हैं वहाँ पे पहले से कंजेशन बहुत ज़्यादा है। तो कंजेशन का मतलब है कि जो ये पावरफुल हैवी बाइक्स बना रही हैं उसमें इनका direct competition Ducati, BMW, उसके बाद हार्ले डेविडसन, उसके बाद आपकी जो जापानीज़ कंपनी है सुजुकी, कावासाकी, यामाहा, होंडा, इन सब के साथ है और उनकी जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा है। तो इसीलिए KTM लोग प्रेफर करते हैं, लेकिन फिर भी इनका जो मार्केट शेयर है वो बहुत कम है। और इनके साथ भी फाइनेंशियल क्राइसिस हुई थी, जिस वजह से फिर Bajaj ने इनके, इनको हेल्प की थी, इनको मतलब स्टेबल किया था, कुछ फाइनेंशियल बैकअप दिया था, प्रोमोटर के रूप में Bajaj शामिल हुई थी। तो Bajaj की जो अब हिस्सेदारी है इनके ब्रांड में वो 49% है, जो कि एक जूनियर पार्टनर मानी जाएगी, और 51% जो है वो उनके ओरिजिनल जो ओनर है उनके पास है। तो इससे Bajaj को क्या फ़ायदा हुआ और इसको KTM को क्या फ़ायदा हुआ? तो Bajaj को जो मैंने बता दिया टेम्पलेट की डेवलप नेशंस के मार्केट में बड़ी बाइक्स का इंजन और ये सब Bajaj को मिल रहा है, लेकिन KTM को भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। एक बनी बनाई उनको पूरा सिस्टम मिल गया भारतीय मार्केट में, और इस मार्केट में वो एंट्री लेवल के जो बाइक्स, जैसे मैंने बताया 200-300 सीसी के एंट्री लेवल के बाइक्स होते हैं वहाँ पे डेवलप नेशन में, लेकिन यहाँ पे उसको एक स्पोर्ट्स बाइक के कैटेगरी में माना जाता है और उसमें KTM को बहुत ज़्यादा पहचान मिली है, यहाँ पे डिमांड बहुत ज़्यादा हुआ है और वो Bajaj के सर्विस सेंटर या शोरूम के कनेक्टेड जो भी जहाँ भी वो इस्टेब्लिश हुए हैं वहाँ पे इनका रीच भी जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ा है। तो इस वजह से KTM यहाँ भी बहुत ज़्यादा सक्सेस कर रही है। Bajaj को एक फ्यूचर प्रूफ प्लान मिल गया। अगर फ्यूचर में KTM के ओनर्स चाहते हैं कि वो सेल करें या चाहते हैं कि वो एक जूनियर पार्टनर बने, तो Bajaj कंप्लीटली इसको टेक ओवर कर लेगी, क्योंकि Bajaj बड़ी कंपनी है KTM से। तो ये बात देखने वाली है। तो टेम्पलेट मैंने सेट कर दिया है। अब इसी टेम्पलेट को लेके आगे चलते हैं। तो TVS को भी अगर फ्यूचर में आ, मतलब डेवलप्ड नेशंस में जाना है तो उनको भी इसी तरह के एक ब्रांड की ज़रूरत है, जो कि Norton है। Norton ब्रिटिश ब्रांड है, ये भी इसकी भी लेगेसी है, ये भी आइकनिक लग्जरी ब्रांड है। कमांडो जो है वो 961 है। तो अपाचे 310 सीसी की जो बाइक है वो TVS के स्टेबल में सबसे बड़ी बाइक है। तो लेकिन ये 961 सीसी की बाइक है जो बहुत ज़्यादा हेवी बाइक है, बहुत मतलब सुपर बाइक की कैटेगरीज में आती है। ये कैफ़े रेसर कहा जाता है इस तरह के बाइक्स को। और इसमें Norton को TVS ने ख़रीद लिया। ये भी प्रॉब्लम्स में चल रही थी, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स में कुछ स्कैम्स भी हुए थे मैनेजमेंट के साथ, तो इसीलिए TVS को एक डील मिल गई, एक सस्ती डील मिल गई। और इसका, इसकी लेगेसी बहुत पुरानी हिस्टोरिकल बाइक है, ये हिस्टोरिकल ब्रांड नेम है। और इसके और भी देखें अगर तो ये है वी फोर एस वी, ये जो बाइक है इसको तो सुपर बाइक की कैटेगरी में माना ही जाता है। और ये आप देख सकते हैं ये 1200 सीसी की बाइक है, 185 बी एच पी इसका पावर रेंज है, जो कि अपाचे 310 की जो इस ये पावर है वो 36 एचपी की है, बी एच पी की है। तो इसीलिए इसमें जो मटेरियल्स यूज होते हैं, जैसे आपका ये है, इसको कार्बन फाइबर है, यहाँ भी कार्बन फाइबर है, टाइटेनियम के इंजन ब्लॉक बने बनाए जाते हैं, मैग्नीशियम यूज किया जाता है। तो कई तरह के लग्जरी या फिर मतलब कॉस्टली मटेरियल यूज करके इनको बनाया जाता है। तो इस वजह से ये सारी बाइक्स की डिमांड जो डेवलप नेशन में बहुत होती हैं। तो इसीलिए TVS को भी अब एक हैवी बाइक टेक्नोलॉजी उनको मिल गई, साथ में उनकी जो एंट्री है वो डेवलप्ड नेशंस के मार्केट में हो गई। इसी तरह महिंद्रा भी है। महिंद्रा के साथ ये हुआ कि भारत में महिंद्रा उतनी चल नहीं पाई थी, लेकिन उन्होंने जब अपना खुद का ब्रांड लॉन्च किया था, लेकिन वो मार्केट से हटे नहीं, वो सेक्टर से हटे नहीं और उन्होंने जावा को एक्वायर किया। जावा अगर आपको याद हो नाइन्टीज़ एटीज़ नाइन्टीज़ में बहुत ज़्यादा चली थी। येज़दी नाम की उनकी एक बाइक आती थी जो कि एक कहें क्रूज़र टाइप की बाइक होती थी। तो जावा को फिर से इन्होंने ख़रीद लिया और जावा अगर आप देखें तो एक यूरोपियन कंट्री है, सॉरी यूरोपियन ब्रांड है और इसको फिर से रिवाइव किया और अब जाके जावा में ग्रोथ देखने को मिल रहा है। अभी तो ये चल रही है, न्यूली रीइंट्रोड्यूस्ड है, तो आगे जाके ही पता चलेगा कि कैसे परफॉर्म करती है। लेकिन महिंद्रा ने भी अपना जो है एंट्री दे दी है। अब यूरोपियन मार्केट में कैसे ये जाएं, तो जैसे TVS Bajaj की मैंने बात की, वैसे ही जो ये है आपकी महिंद्रा, वो BSA को इन्होंने ओन कर लिया है। तो ये जो BSA है इसका फुल फॉर्म है बर्मिंघम स्मॉल आर्म कंपनी। तो ये भी लेगेसी ब्रांड है, बहुत हिस्टोरिकली ब्रांड है। आ, अगर आप हिस्ट्री में जाएं तो आपकी BSA, Norton और ट्रायम्फ एक ही कंपनी में आती थी और इनका वर्चस्व जो था वो पूरे विश्व में था। एक समय जैसे कि आ, आ, मतलब एक मोनोपोली टाइप की पूरे दुनिया में इनको सराहा जाता था, इनकी डिमांड हुआ करती थी। पचास साठ सत्तर के दशक में British engineering, British bike, British automotive जब अपने वर्चस्व पे था, अपने पीक पे था, तो उस समय के बाद से फिर ये भी घटती चली गई क्योंकि जापानीज़ बाइक्स आने लगी जो अपने आप सस्ती बाइक भी ऑफ़र करती थी, साथ में रिलायबल भी बाइक्स ऑफ़र करती थी, हल्की बाइक्स रहती थी। लेकिन धीरे धीरे इनकी डिमांड कम हो गई जो ब्रिटिश बाइक, और ये तो पूरी तरह से बैठ गई। Norton फिर भी चल रही थी लेकिन ये पूरी तरह से बैठ गई। ट्रायम्फ अलग होके वो इंडिविजुअली अच्छा परफॉर्म कर रही है। तो BSA को अब फिर से जैसे जावा को महिंद्रा ने रीइंट्रोड्यूस किया, वैसे ही BSA को भी वो रीइंट्रोड्यूस कर रहे हैं। और ये जो मॉडल है खासकर, ये इसको कहा जाता है सिक्स फिफ्टी सी सी की गोल्ड स्टार इसको कहा जाता है, जो कि बहुत पुरानी मॉडल है। मतलब इसको भी सिक्सटी सेवेंटी के दशक में ही ये डिज़ाइन है, ये जो पूरा डिज़ाइन बाइक की है वो उसी दशक के समय की है। तो आप समझ सकते हैं कि सिमिलैरिटी अगर मिला है तो RoyalEnfield की बुलेट की तरह लगेगी या 350 क्लासिक की तरह लगती है ये डिज़ाइन, क्योंकि वही जो क्रोनोलॉजिकली अगर देखें बाइक का तो उस समय की डिज़ाइंस ऐसा ही होते थे। अब फिर मैंने तीनों बात कर, तीनों कंपनीज़ की बात की, TVS, Bajaj और महिंद्रा। अब HeroMotorcorp की बात करें तो वो अमेरिका में जाके उन्होंने बाइक ली है। अब ये जो बाइक है ब्यूएल, ब्यूएल की भी एक लेगेसी है, रेसिंग में काफ़ी नाम है इनका, लेकिन ये भी आ, मतलब वही फाइनेंशियल क्राइसिस इनके साथ भी है। और महिंद्रा मतलब होंडा सॉरी हीरो को मार्केट एक्सेस चाहिए डेवलपिंग डेवलप्ड नेशंस में, खासकर अमेरिका जैसे बड़े देश में। तो हैमर हेड नाइन एलेवन नाइन्टी ये जो बाइक है ये हैवी बाइक है और आप देख सकते हैं कि ये स्पोर्ट्स बाइक है। उसके बाद ये इसको नेकेड बाइक कहा जाता है, जो कि इसी का एक नया वर्जन, एक अलग वर्जन होता है। ये बाहा है जो कि मतलब डेजर्ट बाइक कहा जाता है, और ये टूरिंग बाइक है, तो ये क्रूजिंग के लिए इस्तेमाल होती है। तो ये ब्यूएल जो है वो अमेरिकन बाइक को अब HeroMotorcorp ओन करती है। तो इसी तरह से हम देख रहे हैं कि जो भारतीय ब्रांड है किस तरह से अपने आप को अपनी एंट्री करवाना चाह रहे हैं डेवलप्ड नेशंस के मार्केट में। अब बात ऐसी है कि ये तो डेवलप्ड नेशंस की बात हो गई। जो टाटा ने जब एक्वायर किया था जैगुआर लैंड रोवर को, तो यही बात चल रही थी कि कैसे भारतीय कंपनी ने ब्रिटिश ब्रांड को एक्वायर किया। तो वैसे ही अभी हम देख रहे हैं कि ब्रिटिश ब्रांड के साथ ऑस्ट्रियन ब्रांड, अमेरिकन ब्रांड और और भी यूरोपियन ब्रांड को भारतीय कंपनीज एक्वायर कर रही हैं। अब ये बात तो सक्सेस तो अब फ्यूचर में ही देखने को मिलेगा कि कितने सक्सेसफुल होते हैं, लेकिन इसके साथ मैं और ऐड करूँ कि सक्सेस स्टोरी यहीं तक लिमिटेड नहीं है। जब आप डेवलप्ड नेशंस की बात अगर कर लें, उसके बाद डेवलपिंग नेशंस होता है, जो कि पोटेंशियल जो है फ्यूचर में ग्रोथ होगा वो इन्हीं डेवलपिंग नेशंस में ही होगा, जैसे अफ्रीकन महादेश में या फिर लैटिन अमेरिकन जो साउथ अमेरिकन महादेश है या फिर जो ईस्ट साउथ ईस्ट एशिया है, यहाँ पे इन सब का ग्रोथ होगा। तो उस उन सब में आप देख सकते हैं कि किस तरह से, अगर एक एग्जांपल ले अफ्रीकन महादेश का, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक आर्टिकल है how Bajaj and TVS, यहाँ पे आप देख सकते हैं how Bajaj and TVS killed 160 Chinese two wheeler companies in Africa. Indian two wheeler companies are some of the most reputed, largest in the world.
But Bajaj and TVS has dominated the African continent almost entirely. तो ये बात ऐसी है कि आप ये वीडियो मैं आपको लिंक में डाल दूंगा, ये Biturbo का एक वीडियो बनाया था उन्होंने और ये यूट्यूब पे अवेलेबल है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप इसमें ज़रूर देखें। अच्छे से बताया गया है कि क्यों, किस वजह से, किस कारण से भारतीय कंपनी वहाँ चाइनीज़ कंपनी को बिल्कुल ही पछाड़ के पूरे महाद्वीप पे, महादेश में राज करती हैं। तो उसका कारण यही है कि आपको यहाँ पे जो 160 दिख रहा है, इसका मतलब ये है कि जो चाइनीज़ कंपनीज जो होती हैं वो जनरली एक ही तरह के मॉडल्स की बाइक बनाती है। तो अब अफ्रीका एक महादेश है तो बहुत सारे देश हैं वहाँ, एक देश में भी 10 चाइनीज़ कंपनीज आ जाती हैं और एक ही तरह के मॉडल उनके एक ही तरह के स्पेयर पार्ट इंटरचेंजेबल रहते हैं, तो इसीलिए इतनी बड़े नंबर की आपको कंपनी दिखती है। लेकिन अगर रिलायबिलिटी में जाएं, उनकी क्वालिटी में जाएं, सर्विस सेंटर में जाएं, तो वो उतना ज़्यादा अच्छा उनका मतलब जो कहें ये नहीं है, उनका परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं है। इसीलिए अब भारतीय बाइकर्स जो है वो बाइक bikemakers जो है, ब्रांड्स जो हैं, उनको एक्सपीरियंस है। भारत भी एक डेवलपिंग नेशन है, तो इसीलिए यहाँ के कस्टमर के चॉइसेस, यहाँ के कस्टमर की रिक्वायरमेंट भारतीय बाइक्स को अच्छे, bikemakers को अच्छे से पता है, तो वो वही एक्सपीरियंस जाके फिर अदर डेवलपिंग नेशंस में यूज़ करते हैं, क्योंकि कॉमनैलिटी रहती है वहाँ के कस्टमर्स और भारतीय कस्टमर्स के बीच में। वहाँ भी कम्यूटिंग के लिए ही बाइक का इस्तेमाल ज़्यादा किया जाता है और आगे जाके एडवांसमेंट होती है तो स्पोर्ट्स बाइक और लग्जरी बाइक्स फिर वो प्रेफर करते हैं। तो इसीलिए भारतीय बैंक भारतीय बाइक जो है वो success story बन रहे हैं। यही हम देखते हैं लैटिन अमेरिका में, साउथ अमेरिका में HeroMotorcorp बहुत चलता है, साउथ ईस्ट एशिया में भी Bajaj, हीरो, TVS ये सारे चल रहे हैं। ईरान में TVS काफ़ी चलता है। तो हम देख रहे हैं कि किस तरह से भारतीय बाइक बाइक जो है, bikemakers वो पूरे दुनिया में छा रहे हैं। जो मैंने जितनी भी बात की, आपको टेम्पलेट दिखाया, डेवलप नेशंस में कैसे एक्विजिशंस की जा रही है भारतीय ब्रांडों द्वारा, उसके बाद डेवलपिंग नेशंस में कैसे अपना वर्चस्व स्थापित कर रहे हैं। ये कारनामा पहले जापान ने कर दिया था, जो होंडा ब्रांड या उनके और जो कंपनी, वो भी चीप बाइक्स लेके आए थे वेस्टर्न बाइक्स, खासकर ब्रिटिश बाइक्स के अगेंस्ट उनके अल्टरनेटिव के तौर पे हल्की बाइक्स होती थी, माइलेज अच्छा रहता था, क्वालिटी बिल्ड बहुत अच्छी होती थी, तो इस वजह से उनको प्रेफर करने लगे लोग और ब्रिटिश ब्रांड या जो वेस्टर्न ब्रांड है वो धीरे धीरे कम होते गए क्योंकि वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली होते थे। अब उसी का जो नतीजा एक्विजिशन और वर्चस्व एक मार्केट में होना, ये तो देखने को अब आगे देखने को मिलेगा कि दूसरे मार्केट में कैसा उनका परफॉर्मेंस रहता है Bajaj, महिंद्रा, TVS, हीरो का। लेकिन जो अगर हम देखें एक पैटर्न तो मैंने जापान की तो बात की ही, कैसे पूरे दुनिया में छाई हुई है जापानीज़ ब्रांड, वैसे ही हमें देखने को मिलता है कि भारतीय ब्रांड का भी फ्यूचर कुछ इसी तरह होने वाला, और उसका कारण ये है RoyalEnfield अगर हम कहें तो समराइज्ड कर देता है कि किस तरह भारतीय ब्रांड जो है पूरे विश्व पे कब्जा जमा सकती है। इनके साथ ये प्रॉब्लम नहीं है कि डेवलपिंग नेशन में इनका वर्चस्व है और डेवलप नेशन में नए है, ये दोनों तरफ बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहे, काफ़ी अच्छा। तो ये जो अभी है राइडर मेनिया गोवा, यहाँ पे इन्होंने एक नए मॉडल का इंट्रोडक्शन किया था जो कि सुपर मीटियोर 650 है। ये भी नई मॉडल है हंटर 350। इस तरह के बहुत सारे मॉडल्स हैं। अब बात ऐसी है कि अगर आप इनके मॉडल्स देखें तो ये को-, कोई हैवी बाइक्स नहीं है, ये सारे 350, 400 सीसी, 500 सीसी या ये 650 सीसी है। ये अगर आप कहें डेवलप्ड नेशंस में तो एंट्री लेवल्स के बाइक हैं या, लेकिन इनका जो अट्रैक्शन है वो ये है कि पहले तो इनकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, दूसरा ये है कि ये रेट्रो लुक जो है इनका, जैसे ये अब जैसे आपको गोल्ड स्टार दिखाया तो उसी तरह का ये लुक दिखता है। ये क्रूज़र बाइक है, ये भी सेवेंटीज़ एटीज़ का ये मॉडल है, इसको फिर से रिवाइव किया गया है। और तीसरा है ये बहुत सस्ती है, माइलेज काफ़ी अच्छी है। कंपटीशन में अगर देखें तो ये इसी लेवल की अगर हार्ले डेविडसन की बाइक आप देखें तो वो टेन थाउजेंड डॉलर्स तक भी आ जाती हैं, जबकि इनका जो कॉस्ट है वो four thousand five thousand dollar, तो half of the cost of Royal sorry Harley Davidson you get to enjoy this precious, मतलब जो कहें कि एक्सपीरियंस आपको मिलता है, प्रेशस एक्सपीरियंस आपको यहाँ पे इन बाइक से भी मिलता है। तो इसीलिए ये developed nations sorry developing nations में भी इनकी डिमांड ही नहीं है। अगर आप देखें तो यूके में आज ये यूके की सबसे बड़ी बिकने वाली बाइक ब्रांड बन चुकी है। उसके अलावा पूरे विश्व में इन्होंने हार्ले डेविडसन को, जो कि डायरेक्ट कंपटीशन में कहा जाता था जब हार्ले डेविडसन भारत में थी, उसमें भी ये हार्ले डेविडसन के मतलब को पछाड़ के अपना पोजीशन स्थापित कर दिया है पूरे विश्व में in terms of sale of volume. तो इसीलिए ये RoyalEnfield एक ज़बरदस्त सक्सेस स्टोरी हमें को देखने को मिलती है, जो कि टाटा जैगुआर की तरह ही ये है। अभी ये एक्वायर्ड वाली बात तो इसमें नहीं है, क्योंकि जो ये ब्रांड थी ये पहले तो ब्रिटिश ब्रांड ये भी थी, बहुत पुरानी ब्रांड है, इसको कहा जाता है कॉन्टीन्यूसली चलने वाली सबसे पुरानी बाइक ब्रांड है। लेकिन ये भारत में प्रेजेंस इनका पहले से भी था और ये धीरे धीरे करते हुए नेचुरली ये भारतीय बन गई। अब इनका प्रोडक्शन भारत में ही होता है, जितने भी मैंने ये मॉडल दिखाए इन सब का प्रोडक्शन भारत में होता है और इनको इम्पोर्ट किया जाता है, चाहे यूरोप में हो, चाहे अमेरिका में हो, चाहे लैटिन अमेरिका, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, उसके बाद जापान, साउथ कोरिया में भी ये काफ़ी चल रही है। इवन दो कि जापान डोमिनेट करता है, वहाँ पे भी इन बाइक्स का डिमांड अब देखने को मिल रहा है। तो ये बहुत बड़ी सक्सेस स्टोरी है RoyalEnfield की और इसी तरह का हम, हम हमें आशा है कि Bajaj TVS रेप्लिकेट करे महिंद्रा या फिर और HeroMotorcorp ये रेप्लिकेट करे आगे। तो यही मैं आपके सामने एक पॉजिटिव न्यूज़ देना चाहता था, एक सक्सेस स्टोरी जो आप सुनते हैं टाटा की, उसके अलावा भी यहाँ पे मैंने आपके सामने चार पांच स्टोरी ऐसे रखे हैं। तो आगे इसको फैलाएं, फिर से चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। इस तरह की जो स्टोरीज होती हैं इनको शेयर करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि लोगों को हमेशा एक निगेटिव फीलिंग रहती है कि भारत में कुछ हो नहीं रहा है, हमारी इकॉनमी चरमराई हुई है। तो ऐसी बात नहीं है। हम जानते हैं कि भारत ने अभी ब्रिटेन को जीडीपी नंबर्स में पीछे छोड़ दिया है, तो इसीलिए यहाँ कुछ तो हो रहा है और बहुत सारे सेक्टर्स में बहुत कुछ हो रहा है, लेकिन मैं आपके सामने एक स्पेसिफिक स्पेसिफिक सेक्टर की बात कर रहा था और यहाँ पे एविडेंस मौजूद है। आपको कैसा लगा? अगर आपको इसी तरह के कोई सब्जेक्ट पे बात करनी है तो आप मुझे मेरे कमेंट सेक्शन में ज़रूर सजेस्ट करें या ट्विटर पे मेरे साथ जुड़ के मुझे वहाँ पे ज़रूर बताएं। तो अभी के लिए इतना ही, अगले बार फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद।